नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मकर राशि वाले जातकों का नवंबर 2023 का महीना कैसा रहेगा। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि मकर राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आर्थिक स्थिति, प्रेम प्यार, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा नवंबर 2023 में। साथ ही हम बात करेंगे कि आपका करियर कैसा रहेगा, व्यापार कैसा रहेगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि मकर राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा नवंबर 2023 में। तो यहाँ पर आपको स्वास्थ्य से जुड़ी संबंधित आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि शनि चंद्र राशि से दूसरे भाव में विराजमान हैं। यहाँ पर थोड़ी सी छोटी मोटी प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि आंखों में दर्द, संक्रमण, दांतों में दर्द इत्यादि हो सकता है। साथ ही आपको पैरों से जुड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। 27 नवंबर 2023 से सिक्स हाउस और नाइन्थ हाउस के स्वामी के रूप में बुध आपके ट्वेल्थ हाउस में विराजमान रहेंगे। तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। बात की जाए आपका प्रेम प्यार और वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, तो मकर राशि वाले जातकों को प्रेम प्यार और वैवाहिक जीवन में अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको अपने पार्टनर के साथ लड़ाई झगड़े देखने को मिल सकता है और आपसी समझ बहुत कम रहेगी। तो यहाँ तक आप दोनों का ब्रेकअप भी हो सकता है। और जो लोग पहले से ही प्रेम संबंध में रहेंगे तो उन दोनों का भी प्रेम प्यार सही नहीं रहेगा, लड़ाई झगड़े देखने को मिलेगी। और जो शादीशुदा वाले लोग हैं तो उनको भी अपने वैवाहिक जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, थोड़ा सा थोड़ा सा उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। बात की जाए कि मकर राशि वाले जातकों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा नवंबर 2023 में, तो पारिवारिक जीवन में मकर राशि वाले जातकों को उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि ग्रहों की स्थिति जो है तो प्रतिकूल अवस्था में है। बृहस्पति आपके थर्ड हाउस से और ट्वेल्थ हाउस के स्वामी के रूप में फोर्थ हाउस में विराजमान है और शनि आपके सेकंड हाउस में विराजमान है। तो आपके परिवार में थोड़ा सा समस्या उत्पन्न कर सकती हैं। संपत्ति के लिए लड़ाई हो सकती है, या फिर अगर आप संयुक्त परिवार में हैं तो जो लोग संयुक्त परिवार में हैं तो वो अलग हो सकते हैं, बंटवारा हो सकता है। परिवार के सदस्यों के बीच में आपसी समझ कम रहेगी और लड़ाई झगड़े देखने को मिल सकते हैं। अब बात की जाए कि मकर राशि वाले जातकों का आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, तो यहाँ पर नवंबर 2023 में आपका आर्थिक स्थिति भी सही नहीं रहेगा, क्योंकि शनि आपके सेकंड हाउस में विराजमान है। तो यहाँ पर आपको धन से जुड़ी समस्या हो सकती है और काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद आपको कोई चीज़ प्राप्त होगा। और धन धन का जो है, अगर आप खर्चा चला रहे हैं तो आपके पास इतनी बजट नहीं होगी कि आप अपने खर्चा को मेंटेन कर सकें। तो यहाँ पर आप पैसों की बचत भी कम कर पाएंगे और या फिर खर्चे आपके बढ़ सकते हैं तो कहीं से उधार लेना पड़ सकता है। शुक्र आपके वक्री अवस्था में है, तो यहाँ पर धन लाभ के मामले में आपका जो भाग्य है साथ नहीं देगा। और महीने के अंत में 30 नवंबर 2023 के दौरान टेंथ हाउस में विराजमान रहेंगे शुक्र, तो यहाँ पर आपको पैसे बचाने के लिए भी सक्षम नहीं रहेंगे। अगर आप खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो आपको व्यवसाय में भी अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। और जो लोग पार्टनरशिप पर काम कर रहे हैं तो पार्टनरशिप में लड़ाई झगड़े देखने को मिल सकते हैं। या फिर अगर आप कोई नए चीज़ मतलब पार्टनरशिप में बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो अभी आप रुक जाइए, ये समय आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा। बात की जाए मकर राशि वाले जातकों का नवंबर 2023 में आपका करियर कैसा रहेगा, तो करियर के क्षेत्र में ये महीना आ, मतलब अच्छा भी है और ख़राब भी है। तो यहाँ पर आपको बाहर से, विदेश से पैसा कमाने में लाभ प्राप्त होगा। अगर आपको मौका मिलता है बाहर जाने का तो आप बाहर से पैसा अच्छा कमा सकते हैं और साथ ही आपको मिले जुले परिणाम देखने को मिलेगा। विदेश की यात्रा भी आपकी हो सकती है और आपको विदेश यात्रा से जो भी पैसा कमाएंगे या फिर विदेश में जाकर पैसा कमाते हैं तो आपको अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे
और व्यवसाय में भी आपको अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।